बच्चों, अब हमारा क्वेश्चन नंबर है एटीन। एटीन में है zero point one x is plus zero point two is equal to three. तो हम क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट वन एक्स इधर लिखेंगे इज इक्वल टू थ्री। ये इधर प्लस का था तो इधर आके माइनस का हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। आप इसको करके देख सकते हैं। देखिए, अगर हमने थ्री में से टू पॉइंट फाइव को माइनस करना है तो ये देखिए इधर क्योंकि कुछ भी नहीं है, यहाँ हम ज़ीरो लगा लेंगे खुद से, समझ ले थ्री पॉइंट ज़ीरो हो जाएगा खुद से। अब ये देखिए ज़ीरो में से फाइव तो माइनस नहीं हो गया, हम इधर से कैरी लेंगे, ये टेन हो जाएगा और इधर टू रिमाइंडर बच जाएगा। टेन में से फाइव माइनस करेंगे तो फाइव आ जाएगा, टू में से टू गए तो ज़ीरो, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा is equal to zero point five और ज़ीरो पॉइंट एक्स ये ऐसे आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, एक्स को क्योंकि अलग करना है तो हम डिवाइड कर देंगे बोथ साइड्स को, डिवाइड, ठीक है, divide both sides by zero point one, ठीक है, divide both sides by zero point one. तो हम zero point one x is equal to, ये सही लिखा हुआ है, इसको गलत कट किया हुआ है, हम इसको सही कर देते हैं, ठीक है, over zero point one is equal to zero point five over zero point one, ठीक है, ये ज़ीरो पॉइंट फाइव ये वाला है तो इसको डिवाइड कर रहे हैं दोनों को, तो एक्स आ गया इज इक्वल टू, बच्चों मैंने आपको पहले बताया था अगर ऊपर वाला पॉइंट ख़त्म करना है तो मतलब फाइव बनेगा और इसका जो है नीचे आ जाएगा, ठीक है, मल्टीप्लाई, और अगर इसका ख़त्म करना ये वन है तो इसका ऊपर चला जाएगा पॉइंट डेसिमल, ठीक है, टेन, तो टेन टेन से ख़त्म हो जाएगा तो फाइव वन ज़ार फाइव आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फाइव, तो ये इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। अगर आप उसको नहीं करना चाहते तो आप इसको फाइव टेन ज़ार फिफ्टी और टेन वन ज़ार टेन करें तो आंसर फिर भी फाइव ही आएगा। अब इसकी वेरिफिकेशन करते हैं, ज़ीरो पॉइंट वन प्लस और zero point one x plus two point five is equal to three, तो ज़ीरो पॉइंट वन एक्स की जगह पे हम फाइव राइट करेंगे plus two point five is equal to three. तो अब ये देखें बच्चों, अब हम क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट वन को जब फाइव के साथ मल्टीप्लाई तो ज़ीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, क्योंकि फाइव वन ज़ार फाइव तो ज़ीरो एज इट एज आ जाएगी, plus two point five is equal to three. इन दोनों को जब प्लस करेंगे, अब ये देखिए प्लस कर रही हूँ, टू पॉइंट फाइव और ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो फाइव फाइव ज़ार टेन, ज़ीरो लगी वन कैरी, टू और वन थ्री, तो ये थ्री हो जाएगा, ठीक है, और पॉइंट पॉइंट की जगह पर आएगा तो three is equal to three हो जाएगा। तो left hand side इक्वल हो जाएगी राइट हैंड साइड के। ठीक है, ये आपने इस तरह से करना है। ये आपका रफ वर्क हो गया, ये आपका क्वेश्चन हो गया। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर 19, 1.5x plus four is equal to seven. तो हम 1.5x एक साइड पे कर लेंगे, इज इक्वल टू सेवन है प्लस का, तो ये इधर आके माइनस का फोर हो जाएगा। तो 1.5x is equal to seven में से फोर माइनस करेंगे तो थ्री आ जाएगा। अब हम करेंगे divide both sides by 1.5, तो 1.5 x divided by 1.5 is equal to 3 divided by 1.5। ठीक है, ये इससे कट जाएगा, x आ जाएगा इज इक्वल टू थ्री। अभी बताया था मैंने कि ये 15 बना लेंगे, पॉइंट का 1 और पॉइंट के बाद एक जीरो है तो 10 ये ऊपर चला जाएगा। x three ten are thirty over fifteen, ठीक है, ये आ गया। फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी, तो x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी two, x is equal to two, तो ये इसकी वैल्यू आ गई है। अब इसकी वेरिफिकेशन करनी है, इसकी वेरिफिकेशन हम कर देते हैं यहाँ पर। हमारे पास क्वेश्चन है 1.5, बच्चों इसकी वेरिफिकेशन हम कर देते हैं 1.5 एक्स क्या, एक्स की वैल्यू क्या आई है 2, ठीक है, एक्स की वैल्यू हम चले पहले एक्स तो लिख लें, 1.5 x plus four is equal to seven, तो 1.5 एक्स की value 2 plus four is equal to seven, तो 1.5 को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ तो फाइव टू ज़ार, ये हम करके देख लेते हैं, 1.5 मल्टीप्लाई बाय 2, फाइव टू ज़ार टेन, वन कैरी, टू वन ज़ार टू और वन थ्री, तो एक, क्योंकि एक लफ्ज़ के बाद पॉइंट है तो, तो 3 आ जाएगा इसका, plus four is equal to seven, तो seven is equal to seven, तो ये लेफ्ट हैंड साइड इक्वल हो जाएगी राइट हैंड साइड के। ठीक है, ये आपने इस तरह से कर देना है। बच्चों ये मैंने क्वेश्चन नंबर जो है 19, ठीक है, का 19 का पार्ट जो वेरिफिकेशन है वो मैंने यहाँ किया, ठीक है, आपने ये याद रखनी है, ये वेरिफिकेशन है 19 पार्ट की, क्वेश्चन नंबर 9.1 के 2 पार्ट का जो 19 पार्ट है ना उसकी वेरिफिकेशन।